नमस्कार दोस्तों, मैं V Chaturvedi Pathfinder education YouTube channel पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूं। मित्रों, आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर प्रथम बार हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे शिक्षा जगत से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण अपडेट हों वो आपको इस चैनल के माध्यम से इस शीघ्र प्राप्त हो सके। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एनटीपीसी के एग्ज़ाम दिसंबर माह में प्रस्तावित हुए थे, उसका जो विस्तृत शेड्यूल है वह जारी कर दिया गया है। जैसा कि इसमें आप देख पा रहे हैं, सीबीटी का जो एग्ज़ाम होगा पंद्रह दिसंबर से होगा। इसमें लगभग एक दशमलव जीरो तीन लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे और पंद्रह दिसंबर से अट्ठारह दिसंबर तक इसमें परीक्षा कराई जाएगी। इसमें स्टोनो और टीचर्स के जो एग्ज़ाम्स हैं वो इसमें आएंगे। अगली जो परीक्षा है वो non technical popular category NTPC में guard, office clerk, commercial clerk आदि के लगभग पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया कराई जाएगी, जिसमें कि 28 दिसंबर से मार्च के लास्ट तक परीक्षा शेड्यूल जारी है, जिसमें कि मार्च तक, दिसंबर 28 से मार्च लास्ट तक परीक्षा कराई जा सकती है, कराई जाएगी। अगली जो आ, पोस्ट है, जैसे ट्रैकमैन मेंटेनेंस यानी ग्रुप डी की जो वैकेंसी है, उसमें लगभग एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पदों के लिए परीक्षा लगभग अप्रैल में दो, दो हज़ार इक्कीस में कराई जाएगी, यानी अप्रैल 2021 तक इसकी परीक्षा उम्मीद है कि करा ली जाएगी। तो यह जो विस्तृत शेड्यूल है यह जारी हो गया है और आज के समाचार पत्रों में भी इससे संबंधित कुछ बातें दी गई भी हैं। और न्यूज़ चैनल के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि बोर्ड अध्यक्ष मुख्य कार्यकारी अधिकारी विनोद कुमार यादव ने मंगलवार को बताया कि नॉन टेक्निकल पॉपुलर एनटीपीसी के पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पदों के लिए अट्ठाईस दिसंबर से परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी और मार्च के अंत तक संपन्न होंगी। संरक्षा श्रेणी में ट्रैकमैन, मेंटेनर एवं अन्य तकनीकी पदों के एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती प्रक्रिया पंद्रह अप्रैल से जून 2021 के बीच परीक्षा कराई जाएगी। तो इस तरह से एनटीपीसी ने जैसा कि कहा था कि दिसंबर पंद्रह दिसंबर से लगभग परीक्षा स्टार्ट हो जाएगी, उसका इसने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, एग्ज़ाम का शेड्यूल जारी कर दिया है। तो एनटीपीसी के जो भी अभ्यर्थी हैं वह अपनी तैयारी तेज कर दें और उनकी परीक्षाएँ क्रमवार होनी है। सबसे पहले टीचर्स वगैरह के एग्ज़ाम होंगे, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताया। अगली सूचना आ रही है टीजीटी पीजीटी माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड से संबंधित तदर्थ शिक्षकों का वेटेज बढ़ाने के विरोध में प्रतियोगी। जैसा कि कल अपने वीडियो के माध्यम से मैंने अपने आप लोगों को बताया था मित्रों, विकी खान की अगुवाई में जो ज्ञापन है वो आयोग को सौंपा गया था और उसमें कुछ प्रमुख बिंदुओं पर आयोग से स्पष्टीकरण मांगा गया था और सबसे बड़ा जो मुद्दा बन के आ रहा था सामने वो तदर्थ शिक्षकों को वेटेज दिए वाला जाने वाली बात की थी। जैसा कि तदर्थ शिक्षकों को आपको पता है कि लगभग 50 नंबर वेटेज देने की बात आ, निकल कर सामने आ रही थी, जिससे अभ्यर्थी, सामान्य अभ्यर्थी काफ़ी परेशान थे। उसी का स्पष्टीकरण आयोग से कल मांगा गया था अभ्यर्थियों के द्वारा। जैसा कि आप देख रहे हैं, यह था ज्ञापन जो कि कल सौंपा गया था। इसका विस्तृत वीडियो आपको हमने बना करके दिया है। कल शाम न्यूज़ जो है हमारे चैनल पे है, आप उसको देख लेंगे तो उसमें आपको स्पष्ट सारे बिंदु कर दिए गए हैं कि किस बिंदु पे क्या बात हुई और आयोग ने इस ज्ञापन के संदर्भ में स्पष्टीकरण भी दिया था, उसको भी प्रमुखता से बताया गया है रिव्यू न्यूज़ के माध्यम से। उसे आप आ, जान लीजिएगा, वीडियो देख लीजिएगा। और आपको स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि जो तदर्थ शिक्षकों का मामला था उसमें आयोग ने स्पष्ट किया कि उनको मैक्सिमम 35 नंबर ही वेटेज दिए जाएंगे। अगली सूचना निकल के आ रही है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में लगभग पाँच से सात हज़ार पदों के खाली होने की बात कही जा रही है। पाँच से सात हज़ार पद खाली हो सकते हैं और यह जो पद खाली हो रहे हैं इसमें चयन से बाहर शिक्षा मित्रों को मिल सकता है मौका। जैसा कि कल की न्यूज़ में हमने आपको बताया था, कुछ ऐसे शिक्षा मित्र हैं जिन्होंने कि यह स्पष्ट नहीं किया था अपने फॉर्म में कि वह एक शिक्षा मित्र हैं, जिसकी वजह से उनको उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया था। ऐसे जो अभ्यर्थी हैं शिक्षा मित्र के, उनको इस बची हुई सीटों में यानी भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने का अवसर दिया जा सकता है आयोग के माध्यम से। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, भर्ती में दर्जनों ऐसे शिक्षा मित्र थे जिन्होंने आवेदन में शिक्षा मित्र का जिक्र नहीं किया था और वे अंतिम सूची से बाहर हो गए थे।
अब रिक्त पदों पर उन्हें मौका दिया जा सकता है। दोनों चरणों के चयनितों का निर्णय एक साथ होने के आसार हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि यह जो है वे शिक्षा मित्र जो कि फॉर्म में फिलअप नहीं कर पाए थे, स्पष्टीकरण नहीं कर पाए थे, उनके लिए यह एक पॉजिटिव न्यूज़ है और उम्मीद है कि उनको इसमें मौका मिलेगा। सात से आठ हज़ार पद लगभग खाली हैं। अगली सूचना निकल के आ रही है, पीसीएस 2020 का मुख्य परीक्षा अनुक्रमांक में कोई बदलाव नहीं होगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इन दिनों पीसीएस मुख्य परीक्षा 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन लेना प्रारंभ कर दिया है। निर्देश है कि मुख्य परीक्षा में प्रतियोगी का अनुक्रमांक वही रहेगा जो प्रारंभिक परीक्षा में जारी किया गया था। 2020 मुख्य परीक्षा के लिए जो आवेदन है वह 14 दिसंबर तक लिए जाएंगे। तो वे सभी अभ्यर्थी जो प्री में क्वालिफाई हैं वे 14 दिसंबर तक फॉर्म आयोग की वेबसाइट पर जा कर के भर दें। इसी के साथ ही स्पष्ट किया गया है कि 24 नवंबर को जो प्रारंभिक परीक्षा है उसका परिणाम घोषित किया गया था। इसमें जो न्यूनतम अर्हता आयोग के द्वारा मांगी गई थी उसको पूरी करने वाले ही अभ्यर्थी पात्र होंगे। सभी अभ्यर्थियों को शैक्षिक अर्हता की पुष्टि के लिए सभी प्रमाण पत्र, अंक तालिका, उपलब्धियों की स्वप्रमाणित प्रतियां आवेदन के साथ ही भेजना अनिवार्य है। यह न मिलने पर अभ्यर्थन निरस्त हो जाएगा। इस तरह से जो अगली सूचना निकल के आ रही है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से ही आ रही है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सहायक निदेशक मत्स्य के 11 अभ्यर्थियों का चयन किया है। यह मत्स्य पद के लिए है। यह चयन सीधी भर्ती के तहत सीधी भर्ती के माध्यम से किया गया था। आयोग की वेबसाइट पर इसका अंतिम परिणाम जारी कर दिया गया है। उप सचिव विनोद कुमार सिंह के अनुसार इस पद का विज्ञापन 2015-16 में जारी किया गया था। 11 पदों में सात अनारक्षी एवं एक एससी व तीन ओबीसी के लिए सीटें उपलब्ध थी। अगली सूचना निकल के आ रही है, जूनियर इंजीनियर 2020 की परीक्षा का परिणाम 20 तक। कर्मचारी चयन आयोग ने आने वाली जो परिणाम का ऐलान है उसे कर दिया है। इसमें 20 दिसंबर तक जूनियर इंजीनियर 2018 परीक्षा, सिविल, इलेक्ट्रिक, मैकेनिकल आदि का अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा। 15 जनवरी तक कंबाइंड हायर सेकेंडरी परीक्षा 2019 टीयर एक का परिणाम भी जारी कर दिया जाएगा। इस तरह से आप देखेंगे कि एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो एक परीक्षा कार्यक्रम है उसको स्पष्ट कर दिया गया है। तो जो भी अभ्यर्थी एसएससी के एग्ज़ाम देने से संबंधित हैं वह इस परीक्षा कैलेंडर को माइंड करते हुए अपनी तैयारी तेज कर दें। उनकी परीक्षाएं यथाशीघ्र होंगी और परिणाम भी जल्द जारी होने वाला है।
अगली सूचना निकल के आ रही है, इसी माह होगा यूपी टीईटी का आवेदन। आप सभी जानते हैं कि अगली शिक्षक भर्ती की तैयारी जोर शोर से होनी शुरू हो गई है और उसी को टारगेट करके यह स्पष्ट किया जा रहा है आज की न्यूज़ पत्रों के माध्यम से कि इसी माह जो टीईटी की नोटिफिकेशन है लगभग 25 दिसंबर के आसपास आ जाएगा और जनवरी में आपसे फॉर्म फिलअप फिलअप कराए जाएंगे। जैसा कि आप पहले भी न्यूज़ के माध्यम से जान चुके हैं और आपको बताया भी गया था हमारे चैनल के माध्यम से कि फरवरी में आपके यूपी टीईटी के एग्ज़ाम होने के बात कही जा रही है आयोग के द्वारा और जल्द ही जो आपको इसका नोटिफिकेशन है वह देखने को मिल सकता है। तो इस तरह से टीईटी के जो भी अभ्यर्थी हैं वह अपनी तैयारी भी तेज कर दें, जल्दी ही उनको फॉर्म मिलेगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, प्रस्ताव परीक्षा नियामक प्राधिकरण कार्यालय से मांगा गया था और संस्था जल्द ही इसे भेजेगी। दूसरे तीसरे सप्ताह दिसंबर में इसके आने की उम्मीद है, यानी नोटिफिकेशन आने की उम्मीद है। इसी माह तारीख का ऐलान होगा और फरवरी में या फरवरी के अंत में आप परीक्षा की भी डेट देख पाएंगे और परीक्षा आपकी करा ली जाएगी। इस बार जैसा कि वैलिडिटी बढ़ने का भी मामला सामने आ रहा है कि जो वैधता होगी सर्टिफिकेट की वो पूरे उम्र हो सकती है, तो इस कारणवश जो पुराने टीईटी पास अभ्यर्थी हैं वो भी इसमें भारी संख्या में आवेदन करेंगे, जिसकी वजह से एक बड़ी संख्या आवेदनकर्ताओं की रहने की उम्मीद है। अगली सूचना निकल के आ रही है सिपाही भर्ती परीक्षा। यह जो परीक्षा है बिहार से आ रही है, यह भर्ती बिहार की है। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती परीक्षा पटना, इसमें जो 8415 पोस्ट हैं सिपाही भर्ती के लिए और बारहवीं इसका जो है योग्यता मांगा गया है, इसकी योग्यता जो है बारहवीं मांगी गई है। आयु सीमा 18 से 25 होनी चाहिए। जो परीक्षा शुल्क है वो चार सौ पचास रुपये है और वर्ग वार अलग अलग दिया गया है। वेतनमान जो है इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये दिया गया है। आवेदन ऑनलाइन है और आवेदन की जो लास्ट डेट है वह चौदह दिसंबर है। आवेदन करने वाले जो भी अभ्यर्थी हैं, जो आयोग की साइट है W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot in पर जा कर के आवेदन कर सकते हैं। इसी के साथ मित्रों, सूचना सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.